आगामी आर्थिक बर्षकों बजेट दीगो फराकिलो एबं समावेशी आर्थिक बृति आशिल गरने रोजगारी का अफसर बढ़ाऊने सुशासन प्रवर्दन गरने सेवाप प्रभावावा सुधार रश्रोत सादन को परिचालन मा प्रभावकारीता कायम गरने तर्फ परिलक्षी तुने जानगारी गराऊंचू सरपर्थम मा मुलू को अर्थ तंत्र रभवजट प्रणाली मा देखे का बिद्यमान समस्या तथा तुनवतिय अरुलाई सम्षिप मा प्रश्टूत गरने चाहांचू विश्व आर्थिक परिद्रिशे का साथाई केई आंतरीक कारणले गर्दा आर्थिक गतिविदी मा सिथिलता आई मुलू को अर्थ तंत्र दवाब मा रएको परिवेसमा मैले अर्थमंत्री को जिम्मेबारी समाले को चू चालू आर्थिक बर्ष मा उत्पादन व्यापार निर्मार्ण चेत्र मा सुष्टता आयको ले आर्थिक ब्रिदी निवन हुने देखियेको छा लक्षे अनुरूप राश्व परिचालन उनसके को छाई न सार्वजनिक रियर्ट को दाईतो बड़दाई गयेको छा सर्खारी खर्च को प्राथमिकी करण हुन नसकता साधन स्रोच शरीने गरी बिनोयजन गरने रा आर्थिक बर्षको अन्ते तीरा खर्च गरने प्रभीर्थि कायमेई छा साधन खर्च मा ब्रदी उदे गयेको छा आई जना कार्योंनें कमजर हुदा पुजी गद खर्च निउन उनुका साथाई खर्च को प्रभाब कारिता बढ़न सकेगो छाईना फलसरूप सर्खार को बित्त संतुलन मा चाप परेको छा निउनकुल गराष्ट बचत मुद्रा स्थिपी उतार चड़ावियुत पुजी बजार बर्दो ब्याजदर कमजर पुजी निर्माण निरंतर उच्च ब्यापार घाटा बंकिंग छेत्रमा खराब करजा को जोखिम जस्ताच सुनावती हरू अर्थतंत्रमा बिदेमान रहकाचन